दोस्तों डीआर एजुकेशन के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं। देखिए दोस्तों, भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण, जिसको आप Inland Waterways Authority of India के नाम से जानते हैं, उसके अंदर स्टाफ का ड्राइवर की वैकेंसीज आई हुई हैं, जिसके लिए एक शॉर्ट नोटिफिकेशन मैंने 9 अगस्त 2024 को आप सभी के साथ Telegram Channel पे शेयर किया था। इसके एप्लीकेशन फॉर्म 16 तारीख से भरने शुरू हो चुके थे। फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो 21 सितंबर 2024 है। पहले 15 सितंबर थी और अभी बढ़ा करके 21 सितंबर 2024 कर दिया गया है। इसके अंदर स्टाफ का ड्राइवर की तीन वैकेंसीज आई हुई हैं। दो तो अनरिजर्व कैटेगरी की है, यानी जनरल कैटेगरी की, एक ओबीसी कैटेगरी की है। अब आप सोचेंगे वैकेंसीज तो सिर्फ तीन ही है। हाँ बिल्कुल तीन ही वैकेंसीज हैं, लेकिन अगर कोई भी रिक्रूटमेंट एजेंसी एप्लीकेशन फॉर्म भरने की लास्ट डेट एक्सटेंड करती है, उसके दो ही रीज़न होते हैं। या तो Official Website अच्छे से नहीं चल रही हो, या फिर जितने फॉर्म भरे जाने थे उतने एप्लीकेशन फॉर्म उनके पास रिसीव नहीं हुए, इस वजह से उन्होंने डेट को एक्सटेंड कर दिया। 15 सितंबर फॉर्म भरने की लास्ट डेट थी, लेकिन अभी 21 सितंबर कर दिया गया है। उसका एक ही रीज़न है कि इसके अंदर जितने एप्लीकेशन फॉर्म भरने चाहिए थे उतने नहीं भरे गए। वैकेंसीज कम है, लेकिन फिर भी आप एप्लीकेशन फॉर्म क्यों लगाएं, वो उसका मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको देना चाहूँगा। अभी कुछ दिन पहले NIELIT के अंदर स्टाफ का ड्राइवर की वैकेंसी आई थी, जिसमें एक ही वैकेंसी थी। उसके लिए ऑल ओवर इंडिया सिर्फ और सिर्फ 10 बच्चों ने एग्जाम दिया था। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि मान लो 400-500 किसी डिपार्टमेंट में वैकेंसीज आए, उसके लिए लाखों फॉर्म भरे जाते हैं। लेकिन अगर मैं छोटी भर्तियों की बात करूं, उसके लिए एप्लीकेशन फॉर्म कम ही भरे जाते हैं, जिसमें से कुछ तो रिजेक्ट ही हो जाते हैं, यानी उनकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो ढंग से फुलफिल नहीं हो पाता, जिसकी वजह से उनके फॉर्म रिजेक्ट हो जाते हैं। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ, अगर आप एलिजिबल हैं, जो मैं अभी आपको नोटिफिकेशन दिखाने वाला हूँ, कैसे आप एप्लीकेशन फॉर्म भर पाएंगे उसके बारे में मैं डिटेल से बताने वाला हूँ। इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज क्या हैं वो भी आपको डिटेल से बता दूंगा। जो कैंडिडेट्स इंटरेस्टेड हों वो एप्लीकेशन फॉर्म लगा सकते हैं, और जो इंटरेस्टेड ना हो वो वीडियो को अभी स्किप करके जा सकते हैं। ठीक है, देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये ऑफिशियल जो वेबसाइट है इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पे यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट भी दी गई है, इंस्ट्रक्शंस भी दी गई हैं, यहाँ पे रजिस्टर करने का एक लिंक भी दे रखा है, और ऊपर देखिए गया यहाँ पे लॉगिन का लिंक है। तो आप सबसे पहले यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहें तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करने के लिए Official Website प्रॉपर वे में चल रही है, कोई भी यहाँ पे आपको ग्लिच देखने को नहीं मिलेगा। ऑफिशियल जो वेबसाइट है प्रॉपर वे में चल रही है। इसका मतलब जितने फॉर्म भरे जाने थे उतने फॉर्म नहीं भरे गए, इस वजह से इन्होंने जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट है उसको एक्सटेंड किया है। सीधा सीधा सा मतलब है। तो यहाँ से आप अपनी पोस्ट को चूज कर सकते हैं, स्टाफ का ड्राइवर। देखिए यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट जो पोस्ट है उनके नाम दिए गए हैं। अगर आप एमटीएस के लिए भी एलिजिबल हैं तो इसमें शायद ग्यारह बारह वैकेंसीज हैं एमटीएस के लिए भी, और स्टोर कीपर की डिफरेंट डिफरेंट जितनी भी पोस्ट हैं उनके लिए आप अपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक कर सकते हैं। मैं सिर्फ आपको बताऊंगा स्टाफ का ड्राइवर की जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो, बाकी आप अपनी चेक कर लेना नोटिफिकेशन में। अब ये नोटिफिकेशन कहाँ पे मिलेगी आपको, मैंने Telegram Channel पे ऑलरेडी शेयर कर दी है, तो आप वहाँ से जा करके भी डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। आप इस Official Website पे ये टू रीड एडवर्टाइजमेंट है, यहाँ पे क्लिक करके और जो नोटिफिकेशन उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने ऑलरेडी कर रखी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे इसमें आपका स्टाफ का ड्राइवर के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और आगे का सिलेक्शन प्रोसीजर दिखा देता हूँ। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देखेंगे तो ओपनिंग डेट है 16 अगस्त 2024, फॉर्म भरने की जो स्टार्टिंग डेट थी, क्लोजिंग डेट थी 15 सितंबर, इसको एक्सटेंड कर दिया गया कहाँ तक, कब तक, 21 सितंबर तक, ठीक है। उसके बाद मैं बात करता हूँ यहाँ पे स्टाफ का ड्राइवर की वैकेंसीज। देखो इसमें डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट दे रखी है ना, अलग अलग पोस्ट के नाम से यहाँ पे सारे पोस्ट नेम और उनके जितनी भी वैकेंसीज हैं वो यहाँ पे कैटेगरी वाइज दे रखी हैं। तो स्टाफ का ड्राइवर की तीन वैकेंसीज हैं टोटल, दो तो हैं अनरिजर्व कैटेगरी की, एक ओबीसी कैटेगरी की, ठीक है। और ये नोटिफिकेशन या अपडेशन मैं इसलिए आपको देता हूँ क्योंकि आप मुझे बाद में बोलते हैं सर ये वैकेंसीज कब आई, आप हमें इन्फॉर्म ही नहीं कर पाए या इन्फॉर्म नहीं किया शायद। तो बाकी मैं Telegram Channel पे सारी अपडेशन देता रहता हूँ, तो वीडियो बना करके इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कंपटीशन इस प्रकार की भर्तियों में कम ही होता है, कम ही देखने को मिलता है, इसलिए आप एप्लीकेशन फॉर्म लगा सकते हैं। यहाँ पे पोस्ट कोड आठ बटा दो हज़ार चौबीस स्टाफ का ड्राइवर की वैकेंसीज हैं। इसमें आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन और ड्राइविंग लाइसेंस क्या कुछ बताया गया है। तो स्टाफ का ड्राइवर में एलएमवी ड्राइविंग लाइसेंस मांगते हैं क्योंकि कार चलाने के लिए एलएमवी ही ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए। सिर्फ इसमें एट्थ पास मांगा गया है, मिडिल स्कूल सर्टिफिकेट यहाँ पे मांगी गई है। इसके अलावा देखिए ड्राइविंग लाइसेंस के बारे में क्या लिखा गया है, तो फर्स्ट पॉइंट में लिखा गया है should possess a valid and unendorsed driving licence, should also have good experience driving for at least two years and at least a elementary knowledge of motor mechanism. यहाँ पे बताया गया है कि आपके पास दो साल पुराना एलएमवी ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए जिस पे केस वेस ना चल रहा हो, ठीक है। और इसके अलावा आपको मोटर मैकेनिज्म की नॉलेज होनी चाहिए, वो चेक की जाएगी किस टाइम पे, जब आपका ड्राइविंग टेस्ट होगा उस टाइम पे आपसे इस प्रकार के क्वेश्चन हैं वो पूछे जाएंगे मोटर मैकेनिज्म के। बाकी आपके रिटर्न एग्जामिनेशन में भी व्हीकल मेंटेनेंस से जुड़े हुए क्वेश्चंस आएंगे, तो आप उसकी तैयारी रखें, ये यहाँ पे बताया गया है। और एट्थ पास आप होने चाहिए, तो आप एट्थ के बाद चाहे टेंथ पास हो, प्लस टू पास हो, वो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अंदर एट्थ पास यहाँ पे लिखा गया है। उसके बाद आपकी अपर एज लिमिट देख लीजिए। अब ये एज लिमिट कहाँ पे बताई गई है, तो देखिए ऊपर आपकी जो वैकेंसीज बता रखी थी, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज, उसके बिल्कुल साथ में ही यहाँ पे एज लिमिट बता रखी है, नॉट एक्सीडिंग थर्टी ईयर्स, यानी तीस साल से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। ये जनरल कैटेगरी के लिए है। लेकिन उसके बाद यहाँ पे रिलैक्सेशन बताया गया है नीचे कि भाई कितना क्या रिलैक्सेशन मिल जाएगा आपको अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से। तो यहाँ पे एस सी एस टी के लिए वैकेंसीज ही नहीं दे रखी, तो यहाँ पे आपका रिलैक्सेशन आपको नहीं मिलेगा। अगर वैकेंसीज होती तो S C S T candidates जो है वो पाँच साल का रिलैक्सेशन ले लेते, लेकिन यहाँ पे ओबीसी की वैकेंसी दे रखी है एक, तो इसलिए ओबीसी जो कैंडिडेट्स हैं वो तीन साल का रिलैक्सेशन ले सकते हैं। जनरल कैटेगरी के लिए आपकी जो एज लिमिट रहेगी वो क्या रहेगी, थर्टी ईयर्स, और जो ओबीसी कैंडिडेट्स हैं उनके लिए तैंतीस साल तक की एज लिमिट रहेगी। एज जो है वो कब से काउंट होगी, तो जो आपकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट है, क्लोजिंग डेट है इक्कीस सितंबर, उससे आपकी एज काउंट होगी, तो आप उससे एज काउंट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ी की बात करते हैं तो पाँच सौ रुपये आपकी यहाँ पे फीस लगेगी अगर मैं अनरिजर्व्ड और ओबीसी कैंडिडेट्स की बात करूं। एससी एसटी जो कैंडिडेट्स हैं वो दो सौ रुपये से अपना एप्लीकेशन फॉर्म हो लगा सकते हैं, लेकिन अगर वैकेंसीज ही नहीं है एससी एसटी की तो वो फॉर्म कैसे भर पाएंगे एससी एसटी कैटेगरी के अंदर, उनको जनरल कैटेगरी के लिए ही एप्लीकेशन फॉर्म लगाना पड़ेगा। हाउ टू अप्लाई, तो अप्लाई करने का तरीका मैंने आपको बता दिया था, पीछे वेबसाइट आपको बता दी थी, उस पर विजिट करके आप डायरेक्टली रजिस्ट्रेशन करके और एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। क्रूशियल डेट यहाँ पे बता रखी है इक्कीस सितंबर 2024, जो आपकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट है, तो उसको भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। यहाँ पे स्टाफ का ड्राइवर के लिए जो आपका सिलेक्शन प्रोसीजर बता रखा है वो सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा आपका, प्लस में ड्राइविंग टेस्ट। ड्राइविंग टेस्ट उन्हीं कैंडिडेट्स का होगा who qualify in the CBT, जो सीबीटी पास कर लेंगे उन्हीं का ही स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट है वो कंडक्ट करवाया जाएगा, जिसको आप ड्राइविंग टेस्ट बोल सकते हो। मेनली जो आपकी फाइनल कट ऑफ है वो आपकी रिटर्न एग्जामिनेशन के बेसिस पे ही लगेगी, ये ध्यान रखेंगे। स्टाफ का ड्राइवर के लिए जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स वो क्या बता रखे हैं, अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए पैंतालीस परसेंट मार्क्स लेने जरूरी हैं और ओबीसी कैटेगरी के लिए चालीस प्रतिशत मार्क्स हैं वो लेने जरूरी है रिटर्न एग्जामिनेशन में, तो उसका खास ध्यान रखेंगे। आपका रिटर्न एग्जामिनेशन कहाँ कहाँ पे होगा, यानी एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ कहाँ पे आप फिल कर सकते हैं, तो देखिए यहाँ पे बता रखा है दिल्ली एनसीआर, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, गुवाहाटी, पटना और कोची, यहाँ पे आपके एग्जामिनेशन सेंटर है वो बनाए जाएंगे। एग्जामिनेशन सेंटर जो है वो आप प्रेफरेंसेस भरेंगे उस टाइम पे जब आप एप्लीकेशन फॉर्म लगाएंगे, ठीक है। और जो इसका डिटेल सिलेबस है, जो आपके एग्जाम के अंदर क्या क्या आएगा, वो एक एनेक्सिस डाल रखा है इन्होंने Official Website के ऊपर, वो मैं Telegram Channel पे आप सभी के साथ में शेयर कर दूंगा कि कंप्लीट सिलेबस आपका क्या रहेगा, कितने कितने क्वेश्चन हैं वो किस सब्जेक्ट के रहेंगे, वो डिटेल सिलेबस मैं Telegram Channel पे अभी थोड़ी देर में अपडेट कर दूंगा, तो आप Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। बाकी Official Website के ऊपर भी आप सिलेबस चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका भी लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी जो इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में बताई हुई थी, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मैंने आपको बता दी हैं। बाकी आपका कोई और डाउट रह गया हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख करके बता सकते हैं। और आगे जो भी ड्राइवर भर्तियां होती हैं उनसे रिलेटेड लेटेस्ट अपडेशंस पाने के लिए Telegram Channel और यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना। आगे किसी भी प्रकार की अपडेशन हो यहाँ पे आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। Thank you so much.